नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में वैज्ञानिक यंत्र यानी Scientific instruments के टॉप 50 प्रश्न मैं लेकर आ गया हूं, जो कि आपके किसी भी एग्जाम के लिए दोस्तों, किसी भी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। इससे रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन जरूर आते हैं दोस्तों, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, पानी के अंदर ध्वनि तरंगों को सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी हाइड्रोफोन। आपको बता दें कि हाइड्रोफोन एक माइक्रोफोन है जिसे पानी के भीतर ध्वनि को रिकॉर्ड करने या सुनने के लिए पानी के भीतर उपयोग करने के लिए डिजाइन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दूध का सापेक्षिक घनत्व या शुद्धता मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी लैक्टोमीटर। आपको बता दें दोस्तों कि लैक्टोमीटर एक दूध मापी शुद्धता यंत्र है जिसके द्वारा दूध की शुद्धता को मापा जाता है और लैक्टोमीटर यंत्र के आविष्कारक लिवरपूल के वैज्ञानिक हैं। बता दें कि दूध की जो शुद्धता को मापने के लिए लैक्टोमीटर घनत्व का प्रयोग करता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वह प्रकाशीय उपकरण जिसका प्रयोग दूर स्थित वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी दूरदर्शी। आपको बता दें दोस्तों कि दूरदर्शी वह प्रकाशीय उपकरण है जिसका प्रयोग दूर स्थित वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी राडार। राडार जो कि वस्तुओं का पता लगाने वाली एक प्रणाली है जो सूक्ष्म तरंगों तथा रेडियो तरंगों का उपयोग करती है। राडार के फुल फॉर्म की बात करें दोस्तों तो हो जाता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस यंत्र का प्रयोग ऊष्मा की मात्रा को मापने के लिए प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कैलोरीमीटर। बता दें दोस्तों कि ऊष्मा मापी या कैलोरीमीटर एक वैज्ञानिक उपकरण है जो ऊष्मामिति में सहायक है और इसका उपयोग रासायनिक अभिक्रियाओं की ऊष्मा मापने या भौतिक परिवर्तनों की ऊष्मा मापने या ऊष्माधारिता मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, भूकंप की तीव्रता मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी सिस्मोग्राफ। बताए दोस्तों भूकंप मापी या सिस्मोमीटर भूगति के एक घटक को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष विधि से अधिक यथार्थपूर्वक अभिलिखित करने वाला उपकरण है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ध्वनि की तीव्रता मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी ऑडियोमीटर। बता दें दोस्तों कि ऑडियोमीटर एक मशीन है जिसका उपयोग श्रवण तीक्ष्णता के मूल्यांकन के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उच्च ताप मापने यानी 1500 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप को मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी पायरोमीटर। आपको बता दें दोस्तों कि उच्च तापमापी यानी पायरोमीटर ऊंचे ताप की माप करने वाला यंत्र है और ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे प्रकाशीय उत्तापमापी, विकिरण उत्तापमापी, प्रतिरोध उत्तापमापी और ताप विद्युत उत्तापमापी। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी ओडोमीटर। आपको बता दें दोस्तों कि पथमापी या ओडोमीटर एक उपकरण है जो किसी वाहन जैसे कार द्वारा चली गई दूरी मापने के लिए प्रयुक्त होता है और यह इलेक्ट्रॉनिक, यांत्रिक या दोनों का सम्मिलित प्रणाली हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हृदय की ध्वनि सुनने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप या परिश्रावक रोगी के रक्त संचार की दशा का परीक्षण करने का उपकरण है और फ्रांस के चिकित्सक रेते लैनेक ने 1816 ईस्वी में उर परीक्षण के लिए एक यंत्र की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों आने वाले Group D एग्जाम के लिए हमने गणित के 500 प्लस प्रश्नों का एक ई बुक तैयार करवाया है जो कि आपके Railway Group D 2022 के लिए स्पेशली ई बुक है दोस्तों। इसमें जितने भी 500 प्लस प्रश्न है सारे सारे most important and super guess question है। तो दोस्तों आप इस ई बुक को जरूर से जरूर ले लीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों हमारा एक और ई बुक है 70 प्लस महत्वपूर्ण टॉपिक का। कोई भी दोस्तों ऐसा टॉपिक नहीं है, सारे के सारे टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो आप इस ई बुक को भी जरूर से जरूर ले लीजिए, इसका लिंक भी आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत धारा मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी अमीटर। एमीटर या एमापी किसी परिपथ की किसी शाखा में बहने वाली विद्युत धारा को मापने वाला यंत्र है और बहुत कम मात्रा वाली धाराओं को मापने के लिए प्रयुक्त युक्तियों को मिली अमीटर या माइक्रो अमीटर कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्तचाप मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी स्फिग्मोमैनोमीटर। बता दें दोस्तों कि रक्तचाप मापने वाले उपकरण को रक्तचाप मापी या स्फिग्मोमैनोमीटर कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायु गति मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी एनीमोमीटर। जिस उपकरण से पृथ्वी तल पर के पवन का वेग नापा जाता है उसे पवन वेग मापी यानी एनियोमोमीटर कहते हैं। और भिन्न भिन्न प्रकार के पवन वेग मापियों से पवन के बल एवं वेग के मापन को पवन वेग मापन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समुद्र की गहराई नापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी फैदोमीटर। दोस्तों बता दें आपको कि फैदोमीटर एक उपकरण है जिसका उपयोग महासागरीय गहराई मापने में किया जाता है और यह यंत्र जल में होकर जाने वाली ध्वनि तरंगों से ज्ञात वेग का उपयोग करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, तापमान में परिवर्तन की माप द्वारा ऊष्मीय तथा विद्युत चुंबकीय विकिरण मापने में किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी बोलोमीटर। दोस्तों बोलोमीटर एक वैज्ञानिक उपकरण है और इसका प्रयोग ऊष्मीय विकिरण मापने के लिए किया जाता है। दोस्तों आपको अगर एक वीडियो पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हृदय गति मापन हेतु किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कार्डियोग्राफ। कार्डियोग्राफ जो कि एक एप्लीकेशन है जो आपकी हृदय दर मापता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तरल पदार्थों का सापेक्षिक घनत्व मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी हाइड्रोमीटर। दोस्तों द्रव घनत्व मापी या उत्प्लवन घनत्व मापी या हाइड्रोमीटर वह यंत्र है जिसके बिना किसी गणना के द्रव के घनत्व पढ़े जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, समुद्र के भीतर छिपी वस्तुओं का पता लगाने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी सोनार। दोस्तों सोनार के द्वारा पानी में हुई वस्तुओं का पता लगाया जाता है और सोनार में पराश्रव्य तरंगे प्रयोग की जाती है। सोनार का आविष्कार दोस्तों पॉल लैंगविन ने किया था। सोनार जो कि एक तकनीकी है जो नौचालन, जल के अंदर संचार करने तथा जल के अंदर या सतह पर वस्तुओं का पता करने के लिए ध्वनि संचरण का उपयोग करती है। और सोनार के फुल फॉर्म की बात करें दोस्तों तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हवा की आर्द्रता मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी हाइग्रोमीटर। वायुमंडल की आर्द्रता मापने के साधनों को आर्द्रमापी या हाइग्रोमीटर कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ऐसा यंत्र जिसकी मदद से शरीर के अंदरूनी अंगों और वाहिकाओं आदि को देखा व उनको संचालित किया जाता है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी एंडोस्कोपी। दोस्तों एंडोस्कोप का अर्थ है अंदर देखना और ख़ास तौर पर इसका अर्थ होता है चिकित्सकीय कारण से एंडोस्कोप की मदद से शरीर के अंदर देखना। और एंडोस्कोप एक ऐसा उपकरण है जिसका प्रयोग शरीर के खोखले अंग अथवा छिद्रों के अंदर जांच करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, प्रकाश की तीव्रता मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी लक्स मीटर। दोस्तों लक्स मीटर को प्रकाश मीटर भी कहते हैं और प्रकाश मीटर का उपकरण है जिसका उपयोग प्रकाश की मात्रा को मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किस यंत्र की मदद से घूमती हुई वस्तुओं की गति ज्ञात करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी गायरोस्कोप। दोस्तों घूर्णाक्षदर्शी या घूर्णदर्शी जिसे जायरोस्कोप कहते हैं एक ऐसी युक्ति है जो किसी वस्तु की कोणीय स्थिति यानी झुकाव को मापने के काम आता है और इसकी क्रियाविधि कोणीय संवेग के संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किस यंत्र का प्रयोग मिट्टी के यांत्रिक गुणों को मापने के लिए किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी बीवा मीटर। बीवा मीटर का उपयोग मिट्टी के यांत्रिक गुणों को मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऐसा यंत्र जो ध्वनि तरंगों को विद्युत तरंगों में परिवर्तित कर देता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी माइक्रोफोन।
दोस्तों, एक माइक्रोफोन एक ध्वनिक से वैद्युत ट्रांसड्यूसर या संवेदक होता है जो ध्वनि को विद्युतीय संकेत में रूपांतरित करता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, विद्युत धारा की उपस्थिति जांचने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी गैल्वेनोमीटर। बता दें दोस्तों कि धारा मापी या गैल्वेनोमीटर एक प्रकार का अमीटर ही है और यह किसी परिपथ में धारा की उपस्थिति का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऊंचाई मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी अल्टीमीटर। दोस्तों तुंग तुंगता मापी या अल्टीमीटर तुंगता यानी ऊंचाई मापने के लिए प्रयोग में आने वाला एक यंत्र है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सोने की शुद्धता का पता लगाने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी कैरेट मीटर। कैरेट मीटर के द्वारा ही सोने की शुद्धता का पता लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधों की वृद्धि मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी ऑक्जेनोमीटर। बता दें पौधों में जो वृद्धि को मापने के लिए एक ऑक्जेनोमीटर एक उपकरण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायु की दिशा ज्ञात करने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी विंड वेन। दोस्तों वात दिग्दर्शक यानी विंड वेन हवा की दिशा दिखाने वाला एक यंत्र है और इन्हें आमतौर पर एक इमारत के उच्चतम बिंदु पर एक वास्तु सज्जा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत चुंबकीय विकिरण की तीव्रता मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी एक्टिनोमीटर। दोस्तों एक्टिनोमीटर ऐसे उपकरण हैं जिनका प्रयोग उपयोग विकिरण की ताप शक्ति को मापने के लिए किया जाता है और उनका उपयोग मौसम विज्ञान में पायरोमीटर, पायरीहेलोमीटर और शुद्ध रेडियोमीटर के रूप में सौर विकिरण को मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, विभवांतर मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी वोल्ट मीटर। दोस्तों वोल्ट मीटर एक मापन यंत्र है जो किसी परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है और 1819 में हैंस ऑरेस्टेड ने वोल्ट मीटर का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उपकरण जो दूर की वस्तु को देखने के काम में आता है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी बाइनोक्यूलर। दोस्तों जिसे द्विनेत्री कहते हैं या बाइनोक्यूलर, फील्ड ग्लास अथवा द्विनेत्री दूरदर्शी, समान अथवा दर्पण सममिति वाले दूरदर्शी युग्म है जो साथ साथ लगे होते हैं तथा एक दिशा में देखने के लिए परिशुद्धता से लगाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ताप मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी थर्मामीटर। दोस्तों तापमापी या थर्मामीटर वह युक्ति है जो ताप या ताप की प्रवणता को मापने के काम आती है और तापमिति भौतिकी की उस शाखा का नाम है जिसमें तापमान की विधियों पर विचार किया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ऐसा यंत्र जिससे किसी भी यंत्र में विद्युत धारा की स्थिरता बदल जाती है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कम्यूटेटर। दोस्तों द्विपरिवर्तक या कम्यूटेटर दिष्ट धारा मशीनों एवं कुछ अन्य उपकरणों में प्रयुक्त एक युक्ति है जो विद्युत धारा की दिशा बदलने के काम आती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, विद्युत मोटर की घूर्णन गति अथवा वाहन की घूर्णन गति मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी टैकोमीटर। दोस्तों टैकोमीटर एक उपकरण है जो शाफ्ट या डिस्क की रोटेशन गति को मापता है, जैसे मोटर या अन्य मशीन में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, उस यंत्र को क्या कहते हैं जिसके द्वारा जब पनडुब्बी पानी के अंदर होती है तो पानी की सतह का अवलोकन किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी पेरिस्कोप। दोस्तों परिदर्शी या पेरिस्कोप एक प्रकाशीय यंत्र है जिसके द्वारा प्रेक्षक छिपा रहकर भी अपने चारों ओर के वातावरण को देख सकता है और इसका उपयोग पनडुब्बी, युद्धपोत, क्रूजर युद्ध क्षेत्र में छिपे सैनिकों द्वारा एवं तोप खाने के तोपची अफसर द्वारा लक्ष्य को देखने और शत्रु की गतिविधि का ज्ञात करने के लिए होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सौर विकिरण मापने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी पायरहीलियोमीटर। दोस्तों बता दें कि पायरिलोमीटर प्रत्यक्ष बीम सौर विकिरण को मापने के लिए एक उपकरण है और सूरज की रोशनी एक खिड़की के माध्यम से उपकरण में प्रवेश करती है और एक थर्मोपाइलर पर निर्देशित की जाती है जो गर्मी को एक विद्युत संकेत में परिवर्तित करती है जिसे रिकॉर्ड किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किसी यंत्र की मदद से आंख से ना दिखने वाले योग्य सूक्ष्म वस्तुओं को भी देखा जा सकता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी सूक्ष्मदर्शी। दोस्तों सूक्ष्मदर्शी या सूक्ष्मबीन वह यंत्र है जिसकी सहायता से आंख से न दिखने योग्य सूक्ष्म वस्तुओं को भी देखा जा सकता है और सूक्ष्मदर्शी की सहायता से चीज़ों का अवलोकन व जांच किया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ध्वनि की तीव्रता माप में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी फोनोमीटर। दोस्तों फोनोमीटर एक उपकरण है जिसे बोलने में मानव आवाज के बल के परीक्षण के लिए थॉमस एडिसन द्वारा आविष्कार किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस यंत्र को क्या कहा जाता है जिसका उपयोग आवेशित कणों या आयनों को उच्च वेगों में त्वरित करने में किया जाता है या आवेशित कणों को उच्च ऊर्जा तक त्वरित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी साइक्लोट्रॉन। दोस्तों आपको बता दें कि साइक्लोट्रॉन एक प्रकार का कण त्वरक है और 1932 ईस्वी में प्रोफेसर ई ओ लॉरेंस ने बर्कले इंस्टीट्यूट कैलिफोर्निया में सर्वप्रथम साइक्लोट्रॉन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सूर्य की फोटोग्राफी में किस यंत्र का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी स्पेक्ट्रोहेलियोग्राफ। दोस्तों स्पेक्ट्रम सूर्य चित्र या एक वर्ण सूर्य चित्रक वह यंत्र है जिसके द्वारा सूर्य के समूचे भाग या किसी एक भाग की विशेषताओं का चित्रांकन किसी भी तरंग दैर्ध्य के प्रकाश द्वारा किया जा सकता है और इसका उपयोग खगोलिकी में किया जाता है। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसा यंत्र जिसकी मदद से पारदर्शक माध्यमों का अपवर्तनांक ज्ञात में प्रयोग होता है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी रिफ्रैक्टोमीटर। दोस्तों रिफ्रैक्टोमीटर एक वैज्ञानिक उपकरण है और यह पारदर्शक माध्यमों का अपवर्तनांक ज्ञात में प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, झूठ का पता लगाने में किस यंत्र का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी पॉलीग्राफ। दोस्तों पॉलीग्राफ एक ऐसी मशीन है जिसका प्रयोग झूठ पकड़ने के लिए किया जाता है। पॉलीग्राफ टेस्ट मशीन को झूठ पकड़ने वाली मशीन और लाई डिटेक्टर के नाम से भी जाना जाता है और इसकी खोज जॉन अगस्टस लार्सन 1921 ईस्वी के अंदर की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऐसा यंत्र जिससे बेलनाकार वस्तुओं के अंदर तथा बाहर के व्यास मापी जाते हैं तथा इससे वस्तु की मोटाई भी मापी जाती है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कैलिपर्स। दोस्तों कैलिपर्स एक उपकरण है जिसका उपयोग किसी वस्तु के आयामों को मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छोटी-छोटी फिल्मों को बड़ा करके पर्दे पर लगातार क्रम में प्रक्षेपण करने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी सिनेमेटोग्राफ। दोस्तों चलचित्र फोटोग्राफी की कला छायांकन है और सी-, सिनेमेटोग्राफर एक लेंस का उपयोग वस्तुओं से परावर्तित प्रकाश को एक वास्तविक छवि में केंद्रित करने के लिए करते हैं, जिसे मूवी कैमरे के अंदर किसी छवि सेंसर या प्रकाश संवेदनशील सामग्री में स्थानांतरित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत शक्ति को मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी डायनामोमीटर। दोस्तों चालन बलमापी या डायनामोमीटर एक युक्ति है जो मनुष्य, पशु और यंत्र द्वारा प्रयुक्त बल या शक्ति मापने के काम आती है। इसे संक्षेप में डायनो भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गोला मारकर हवाई जहाज को गिराने वाला तोप को क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी एंटी एयरक्राफ्ट गन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ऐसा यंत्र जिसकी सहायता से रेडियो एक्टिव स्रोत के विकिरण की गणना की जाती है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी गीगर मूलर काउंटर। दोस्तों गाइगर मूलर काउंटर एक यंत्र है जो आयनकारी विकिरण की मात्रा को नापता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बातचीत रिकॉर्ड करके पुनः सुनाने वाला यंत्र कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी डिक्टाफोन। दोस्तों डिक्टाफोन एक अमेरिकी कंपनी थी जो श्रुत लेख मशीन का निर्माण करती थी और ये ध्वनि रिकॉर्डिंग उपकरण थे जिनका सबसे आम इस्तेमाल भाषण को रिकॉर्ड करना, जिसे बाद में चलाया जाता था या मुद्रित किया जाता था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक ठीक समय जानने हेतु जहाज में लगाई जाने वाली घड़ी को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी क्रोनोमीटर। दोस्तों क्रोनोमीटर या कालमापी एक विशेष प्रकार की घड़ी है जो बहुत सच्चा समय बताती है और इसका समय ग्रीनिच के स्थानीय समय से मिलाकर रखा जाता है, जिससे जहाज पर ग्रीनिच समय तुरंत जाना जा सकता है। तो ये थी दोस्तों आज की मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, जिससे हम कोई वीडियो डालेंगे दोस्तों उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।